नमस्कार and welcome back to my YouTube channel Prayag Point. दोस्तों in this video we will discuss about how to find your percentage for BA, BSc, BCom first year, second year या अदर कोर्सेज के जो भी हैं। सो, दोस्तों इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि आप अपने BA, BSc, BCom जो कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू रिज़ल्ट आ रहे हैं उनके Percentage कैसे निकालना है, इस video में आपको पूरी जानकारी मिलेगी। वहीं साथ साथ हम आपको बताएंगे SGPA क्या है और CGPA जो दिखा रहा है वो क्या है, ग्रेड पॉइंट क्या है आपके और जो ग्रेड है वो क्या है, सारी चीज़ें आपकी वीडियो में क्लियर हो जाएगी। जितना हो सकता है मैं सारी चीज़ें आपकी डाउट्स को क्लियर कर दूंगा। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। इंस्टा आईडी मेरी जो है Prayag Point है, ठीक है, Prayag Point है, एक साथ में ही है Prayag Point, search करेंगे आप लोग तो दिख जाएगी। आप वहां से फॉलो करके मुझे जो है इंस्टा पर, इंस्टा आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में मैं लिख दूंगा, वहां से आप लोग देख लीजिएगा। सो आपको सही से लिखना है। कुछ स्टूडेंट्स मैसेज कर रहे थे सर सर्च करने पर नहीं आ रहा है, तो बता दें आपको कि जैसे आपने लिखा प्रयाग, कुछ बच्चे क्या करते हैं प्रयाग लिखा, फिर वहाँ पर आप लोग थोड़ा सा जो है कि डैश कर देते हैं, डैश वैश नहीं करना, बस आपको प्रयाग लिखना है, ऐसे प्रयाग लिखना और फिर इसके आगे पॉइंट लिख देना है, ठीक है, बीच में गैप नहीं रहेगा। और सर्च करेंगे अकाउंट में तो आपको मिल जाएगा। तो आप वहाँ मुझे पर्सनल मैसेज कर सकते हैं, फॉलो करके जो भी आपका डाउट है पूछ सकते हैं। बाय the way चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल पर आपको प्रोफेसर राजेंद्र सिंह rajju bhaiya university की हर एक update, news, notice, result update सारी चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। सो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक रिज़ल्ट दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर आप लोग रिज़ल्ट देख रहे हैं, जैसे कि इस पहले क्या होता था, जो रिज़ल्ट आते थे उनमें Percentage आता था, लेकिन अब यहाँ पर देखिए क्रेडिट्स दिए गए हैं और उनके ग्रेड पॉइंट्स दिए गए हैं, ठीक है। और जो आपके कोर्स हैं उनके कोर्स के सामने किस कोर्स में आपको कौन सी ग्रेड और कौन सा क्रेडिट मिला है इसको देख लीजिए, पहले आप लोग समझ लीजिए थोड़ा सा। ये रिज़ल्ट है, जैसे यहाँ पर टोटल आपको क्रेडिट काउंट किए गए हैं इतने हैं और आपके टोटल पॉइंट जो है वो थ्री हंड्रेड सेवनटीन और जो SGPA आया है आपका वो six point eight nine one है, स्टेटस आपका पास दिखा रहा है। सो दोस्तों हम चलिए वीडियो को यहीं से आप लोगों को पूरा क्लियर कर देते हैं, आपको बता देते हैं कि सारी चीज़ें क्या हैं। तो दोस्तों आपको बताया गया है कि ये जो आपका ग्रेड दिया गया है यहाँ से आपको समझ में आ जाएगा कि आपका क्रेडिट क्या है। तो क्रेडिट टोटल टेन होते हैं, टेन में से आपको कितना क्रेडिट मिला है वो यहाँ पर आपको दिया गया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, सारी चीज़ें क्लियर करके समझाई भी गई हैं। अगर आपको फिर भी नहीं समझ में आता है तो मैं बताता हूँ। यहाँ कि यहाँ आप लोग देख सकते हैं मार्क्स लिमिट दिया है। देखो यहाँ पर सबसे पहले दिया है मार्क्स लिमिट, यानी कि आपकी मार्क्स लिमिट कितनी है। अगर आपके मार्क्स, ध्यान से समझिए, अगर आपके मार्क्स 100 में से 91 से लेकर के 100 के अंदर हैं, यानी कि 92 है, 93, 95 या फिर 100 के अराउंड हैं, 91 से 90, सॉरी 91 से लेकर के 100 तक हैं, तो आप जो आपको ग्रेड पॉइंट मिलेगा वो आपको ओ वहाँ पर लिखा होगा। वहाँ पर क्या लिखा होगा, ओ लिखा होगा। और उस ओ का मतलब है आउटस्टैंडिंग, यानी कि बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस था आपका एग्ज़ाम में, इसलिए आपको वहाँ पर ओ लिख कर आएगा। और आपको ग्रेड पॉइंट जो है वो पूरे टेन पॉइंट मिलेंगे, ठीक है। अगर आपका वहाँ पर ओ लिखा है तो आपको क्या है, आपने बहुत अच्छा हंड्रेड में से नाइन्टी नाइन या फिर नाइन्टी फाइव कुछ भी किया है, नाइन्टी टू किया है, नाइन्टी थ्री किया है, यानी कि नाइन्टी वन से लेकर हंड्रेड तक के बीच में होनी चाहिए। तो आपको वहाँ पर आउटस्टैंडिंग ग्रेड दी जाती है और जो पॉइंट है आपको पूरे टेन पॉइंट वहाँ पर मिलते हैं। बट वहीं अगर आपके जो मार्क्स हैं वो 81 से लेकर 90 तक हैं तो आपको ए प्लस ग्रेड दी गई है और आपके जो ग्रेड पॉइंट हैं वो नाइन होंगे, ठीक है। ध्यान से समझते चलिए सारी चीज़ें, अभी आपके पूरा वीडियो में डाउट क्लियर कर देंगे। और अभी हम लोग बताएंगे भी आपको परसेंटेज कैसे निकालना है अपना। अगर आपका SGPA दिया है या CGPA दिया है तो आपको कैसे परसेंटेज निकालना है उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपका 81 से लेकर 90 तक के बीच में है तो आपको नाइन पॉइंट दिए गए हैं। और जो आपकी आ, पेपर में आपने जो लिखा है ए प्लस ग्रेड का मतलब है एक्सीलेंट, बहुत अच्छा आपने यानी कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस था आपका 81 से लेकर के 90 तक के लिए, ठीक है, एक्सीलेंट था परफॉर्मेंस आपका। वहीं अगर आपके मार्क्स जो हैं 71 टू 80 हैं, यानी कि 71 से लेकर 80 तक के बीच के हैं, तो आपको जो ग्रेड दिया गया है वो ए ग्रेड दिया गया है। और आपका जो परफॉर्मेंस है वो वेरी गुड, यानी कि यहाँ पर वेरी गुड है। और वहीं आप लोग देख सकते हैं कि 61 से लेकर के सत सेवेंटी तक है तो बी प्लस ग्रेड दिया गया है आपको और ग्रेड पॉइंट आपको दिया गया है सेवन और आपकी परफॉर्मेंस गुड है, यानी अच्छी है। और वहीं दूसरे पे अगले पे दिया गया है 51 टू 60 से अगर आपने किया है, आपके नंबर्स आए हंड्रेड में से, तो आपका जो पॉइंट है वो सिक्स पॉइंट दिया गया है और ग्रेड आपको बी मिलती है। वहीं आपको देखते हैं 51 से लेकर के 60 तक, सॉरी 41 से लेकर के 50 तक अगर है आपके मार्क्स तो वहाँ पर ग्रेड आपको सी ग्रेड और पॉइंट फाइव दिए गए हैं। वहीं अगर 33 टू 40 दिया गया है तो आप यहाँ एफ दिया गया है, सॉरी पी दिया गया है, इसका मतलब है यहाँ पर पास हैं और पॉइंट आपके दिए गए हैं, आपके पॉइंट दिए गए हैं जो है कि जो ग्रेड पॉइंट है आपके वो आपको दिए गए हैं फोर, ठीक है, और आप यहाँ पर पास रहेंगे। थर्टी थ्री टू फोर्टी है तब।
ठीक है। और अगर दूसरी जगह पर आप लोग देखेंगे कि ज़ीरो से लेकर थर्टी टू रहेगा तो वहाँ पर आपको जो ग्रेड लेटर दिया गया है वो एफ़ है। That's mean कि आप फेल हैं। एफ मीन से अगर आपके रिजल्ट में कहीं भी एफ लिखा है तो आप फेल हैं, ठीक है। वहाँ पर आपको जो ग्रेड पॉइंट दिए गए होंगे वो ज़ीरो दिए गए होंगे, ठीक है। वहाँ पर आप फेल हैं। देखिए यहाँ पर है थर्टी थ्री से लेकर के फोर्टी तक, थर्टी थ्री से लेकर के फोर्टी तक के बीच में आपको पास किया जाएगा। अगर थर्टी थ्री से एक भी कम हो गया, लाइक थर्टी टू भी हो गया, तो आप क्या हैं, फेल होंगे, ठीक है। यहाँ पर कोई गुंजाइश नहीं है, एक नंबर भी अगर कम है तो आप फेल हैं। बट अगर थर्टी थ्री से लेकर फोर्टी तक के बीच में आपके ग्रेड है तो अगर नंबर्स हैं आपको तो आ, पास कर दिया गया है और आपका जो ग्रेड पॉइंट दिया गया है वो फोर दिया गया है, ठीक है। वहीं एब्सेंट के लिए है ए बी एक लिखा है आपके पेपर के सामने, वहाँ पर आप एब्सेंट थे, ठीक है, और वहाँ पर भी आपको ज़ीरो पॉइंट ग्रेड पॉइंट मिलेगा। क्यू के लिए इसका मतलब है क्वालिफाई कर गए हैं आप, और एन क्यू लिखा है तो इसका मतलब है आप नॉट क्वालिफाई हैं, यानी नेक्स्ट एग्जाम के लिए आप क्वालिफाई भी नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं आपको अपना रिजल्ट समझने के लिए। अब चलिए हम लोग बात कर लेते हैं कैसे। देखिए जैसे यहाँ पर आपको एक रिजल्ट में इसी के ऊपर मैं दिखाता हूँ आपको, जैसे ग्रेड यहाँ पर ग्रेड लेटर देखिए दिया गया है, ग्रेड लेटर एक एग्ज़ाम में मैथमेटिक्स के फर्स्ट एग्ज़ाम में ग्रेड लेटर दिया गया है बी प्लस, ठीक है। बी प्लस बी प्लस आपको ग्रेड लेटर दिया गया है और क्रेडिट पॉइंट्स यहाँ पर दिए गए हैं आपके फोर। तो ये सारे जो क्रेडिट पॉइंट हैं इन्हीं को क्या कर दिया जाता है, काउंट कर लिया गया है। यही आपके टोटल क्रेडिट पॉइंट होते हैं। जैसे कि मैथमेटिक्स के सेकेंड सॉरी थर्ड एग्जाम्स में आप देख रहे हैं आपके ग्रेड पॉइंट्स कितने हैं, सिक्सटी सॉरी सिक्स सिक्स हैं और आपको ग्रेड पॉइंट दिया गया है बी प्लस। इसका मतलब क्या है कि आपने इस नंबर्स में, इस वाले पेपर में आपने कितना मार्क्स किया है, इस वाले पेपर में आपने जब आपको सिक्स पॉइंट मिलता है तो आपने पचास से लेकर के इक्यावन से लेकर के साठ तक का एवरेज किया था, यानी कि आपके मार्क्स इसके अंदर थे, ठीक है, एबव एवरेज आपने किया था इसमें, ठीक है। अगर सिक्स पॉइंट मिले हुए हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इनमें जितने भी पॉइंट्स मिले हैं बस यहाँ पर सिक्स एक में ही है, बाकी सब पास करने के उसमें थे। बट तो सारी चीज़ें यहाँ पर देखिए सारी चीज़ें दी गई हैं। मेन जो मेन सब्जेक्ट है उनमें आपको वो होना चाहिए। लेकिन अब आपको कैसे परसेंटेज निकालना है, कैसे क्या करना है उसके बारे में हम लोग देख लीजिए, ठीक है। आपको यहाँ पर क्लियर कर देते हैं। दूसरी चीज़ आपको बता दें कि SGPA क्या है, कैसे निकाला गया है, टोटल पॉइंट्स क्या हैं। देखिए क्रेडिट टोटल्स तो आपने क्या कर लिया, सभी को काउंट कर लिया। ये जो क्रेडिट पॉइंट दिए गए हैं इसमें आप इसको पूरा काउंट करेंगे तो यहाँ पर आप लोग काउंट कर लीजिए जो है कि टोटल यहाँ पर कितने दिए गए हैं, फोर्टी सिक्स दिए गए हैं, तो ये फोर्टी सिक्स ही होंगे। जैसे कि आप काउंट कर लीजिए, ऊपर वाले बॉक्स में आपके हो जाएंगे बारह और उसके बाद नीचे वाले बॉक्स में हो जाएंगे, यहाँ पर भी बारह हैं चौबीस, और नीचे वाले बॉक्स में भी बारह छत्तीस और छत्तीस चार चालीस, चालीस और तीन तीन छः छियालीस, यहाँ पर भी नीचे कितनी है छियालीस, ठीक है। तो ये टोटल पॉइंट है, जोड़ लीजिए, यहाँ पर आप करेंगे ऐड कर लेंगे तो ये फोर्टी सिक्स हो जाएंगे और फोर्टी सिक्स टोटल पॉइंट है आपके, ठीक है। अब ये SGPA कैसे निकाला गया है, ये टोटल पॉइंट है, जो ये टोटल पॉइंट दिया गया है, आप इस पर अगर जो है कि करेंगे तो आप देखेंगे कि एस पी जी आपका निकल जाएगा, ठीक है। एस पी जी यहाँ पर आपका निकल कर आ जाएगा, ठीक है। तो आपको इसको निकालना है, आपको इसका SGPA निकालना है, तो इससे क्या करेंगे, ठीक है, three seventeen divided by forty six करेंगे तो आपको रिज़ल्ट आपका जो है इस तरह से करेंगे डिवाइडेड बाई फोर्टी सिक्स, तो आपका रिज़ल्ट यही आकर आएगा यहाँ पर सिक्स पॉइंट एट नाइन वन, ठीक है। तो इस तरह से आपका SGPA निकल आएगा। अब देखिए टोटल ग्रेड पॉइंट कितने हैं, टोटल ग्रेड पॉइंट आपके यहाँ पर टेन दिए गए हैं। टोटल ग्रेड पॉइंट जो है यानी कि जो हाई लेवल है ग्रेड पॉइंट का वो टेन है। दूसरी चीज़ है आपको यहाँ बता दें परसेंटेज कैसे निकालना है सभी कोर्सेज़ का, चाहे बी ए बी एस सी किसी का भी हो, सबका सभी यूनिवर्सिटी के देखिए अलग अलग है। कुछ बच्चों ने मेरे पास दिया था, भेजा था, तो मैंने बताया था उनको कि सभी के देखिए कुछ ने इसमें से निकाल रहे थे, कुछ बच्चे इनका बता रहे थे उसमें क्या करना है, जो आपका फार्मूला है वो इस तरह से है, आपके टोटल पॉइंट जो दिए गए हैं SGPA है उससे इसको माइनस करना है, फिर इंटू टेन कर देना है तो आपका आ जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं करना है। कुछ बच्चे यहाँ से कैलकुलेट करके निकाल रहे थे तो उनका भी पता चल रहा है कि सही नहीं आ रहा है। कुछ बच्चे इस फार्मूला को लागू कर रहे थे, उनका भी पता चला सही नहीं आ रहा। लेकिन आपको देखिए सभी यूनिवर्सिटी का अलग-अलग होता है, सभी यूनिवर्सिटी के अलग-अलग काउंट करने के तरीके हैं। तो यहाँ पर जो rajju bhaiya university से आपको काउंट करने का तरीका है वो अभी तक देखिए मैं इसीलिए नहीं वीडियो अपलोड कर रहा था थोड़ी समय से, क्योंकि ये जो फैक्ट अपडेट थी वो मुझे नहीं मिल पा रही थी कि कैसे है। लेकिन यहाँ पर जो एक नोटिस जारी हुआ था, ऑफिशियल नोटिस, आपको अगर ज़रूरत पड़ेगी तो वो भी मैं दिखा दूँगा। वहाँ पर rajju bhaiya university की ओर से जो नोटिस जारी किया गया था उसको एस जो आपका यानी कि जो दिया गया है SGPA, इसका मतलब पहले आप लोग समझ लीजिए क्या होता है पूरा, sorry S P S G P A, ठीक है, यहाँ पर पी है और ये ए है, और तो इसका मतलब होता है सेमेस्टर ग्रेड पॉइंट, ठीक है, इसका मतलब होता है सेमेस्टर ग्रेड पॉइंट। और कहीं कहीं पे लिखा होता है CGPA, इसका मतलब होता है आपका कोर्स, कोर्स ग्रेड पॉइंट, ठीक है, कोर्स ग्रेड पॉइंट और ऊपर वाले का सेमेस्टर ग्रेड पॉइंट। तो इसको काउंट करने के लिए जो भी आपका पॉइंट दिए गए हैं, यानी कि जो आपकी SGPA दिया गया है, कुछ नहीं करना है। rajju bhaiya university के जितने भी बच्चे हैं उनके लिए जो अभी तक मुझे फैक्ट मिला है कि कैसे निकालना है, उनके लिए बस यही मिला है कि उनका जो भी एसपीजी दिया होगा, यानी कि जैसे कि SGPA दिया है आपका, इसमें दिया गया था सिक्स पॉइंट एट नाइन वन, तो आपको इसको कुछ नहीं करना है, टेन से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है, क्या कर देना है, टेन से मल्टीप्लाई कर देना है, बस टेन से मल्टीप्लाई कर देना है, तो आपका जो रिजल्ट है वो आपके सामने होगा। यानी कि जो आपका SGPA यहाँ पर दिया था क्या, Six point eight nine one multiply किससे करना है, टेन से, ठीक है, टेन से इसको गुना कर देना है। तो आपका जो भी रिजल्ट आएगा यानी वो आएगा आपका सिक्सटी एट, कुछ इस तरह से सिक्सटी एट परसेंट के आसपास में आएगा। तो आप लोग इसको कर सकते हैं कि यानी आपका रिजल्ट कितना है, सिक्सटी एट परसेंट है। अभी तक जो मुझे फैक्ट मिल पाया है राजेंद्र भैया यानी कि rajju bhaiya university की ओर से, वो यही है। अगर आगे कोई अपडेट मिलती है, जो बच्चे कह रहे थे माइनस करना है, किसी में minus seven point seven point five minus करना है, किसी में minus five two point five minus करना है, ये सारी चीज़ें भी आपको मैं एकदम क्लियर कर दूंगा। बट अभी तक जो अपडेट मुझे मिली यही है कि आपको कुछ नहीं करना, बस टेन से उसको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, वही आपका परसेंटेज दिखा रहा है, ठीक है। तो यही आपका परसेंटेज है, बस और कुछ नहीं करना है। जो आपका SGPA दिया गया है, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, उसको आपको टेन से मल्टीप्लाई कर देना है, जो भी रिजल्ट आएगा वही आपका होगा। बाकी सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पर समझा दी हैं। तो अभी भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप लोग मुझे, मैंने बताया, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी मेरी है, यहाँ पर लिख दे रहा हूँ मैं, Prayag Point, ठीक है, Prayag Point इंस्टाग्राम आईडी है, यहाँ से मुझे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं आप लोग। और मैं उम्मीद करता हूं कि आपका आंसर जल्द से जल्द देने की कोशिश पूरी करूंगा कि आपका आंसर मिल जाए। सो दोस्तों इस video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर करिए ताकि बहुत सारे दोस्तों को जो कन्फ्यूजन है, जिनका रिजल्ट आ चुका है, वो लोग भी अपना परसेंटेज निकाल पाएँ। और जिनका रिजल्ट अभी भी नहीं आया है, UFM mass copy के अंतर्गत फंसा हुआ है, उनके लिए अभी अपडेट नहीं है। किसी के बहकावे में आप लोग बिल्कुल भी मत करिएगा, इंतजार करिए, जो भी अपडेट आएगी हमारे चैनल पर सबसे पहले देखने के लिए मिलेगी। सो thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।